पैंतीस दिनों के लिए भारत भ्रमण पर निकले नोबेल पुरस्कार विजेता Kailash Satyarthi का आज रेवाड़ी पहुंचने पर जोरदार स्वागत हुआ। निजी स्कूल एसोसिएशन की ओर से आयोजित इस कार्यक्रम में उन्होंने रैली निकालकर स्कूली बच्चों को जागरूकता का संदेश दिया और बच्चों से मिलकर उन्हें बाल अधिकारों के प्रति प्रोत्साहित किया और कहा कि आज के बच्चे कल का भविष्य हैं, इसलिए उन्हें किसी भी बुराई का डटकर मुकाबला करना होगा, तभी देश विकास की ओर अग्रसर होगा।
मीटर की लंबी यात्रा तय करके आज बहादुरों की भूमि हरियाणा में है। मुझे खुशी है कि यहाँ के बच्चे, यहाँ के शिक्षक, यहाँ के समाज के कार्यकर्ता और समाज के हर वर्ग के लोग जिस तरीके से भारत यात्रा में शामिल हो रहे हैं, हम निश्चित तौर पे भारत को सुरक्षित भारत बनाएंगे।
अरे रहने दो, वतन के रखवाड़ो।
पूरी यात्रा को लाखों लोगों का समर्थन मिला है। कम से कम ग्यारह बारह लाख लोग अब तक भारत यात्रा में हमारे साथ सड़कों पर चले हैं। करोड़ों लोगों ने अप्रत्यक्ष रूप से सोशल मीडिया के माध्यम से समर्थन किया है। ये बहुत दुर्भाग्यजनक स्थिति है कि हमारा देश ऋषि मुनियों का देश है, साधु संतों का देश है, हमारा देश बुद्ध गांधी का देश है, गुरु नानक सिंह का देश है। लेकिन दुर्भाग्यजनक बात यह है कि इसी देश में बलात्कारी, दुराचारी फल फूल रहे हैं। हमारी बेटियां और बेटे घरों में सुरक्षित नहीं हैं। रिश्तेदार लोग, मामा, चाचा, ताऊ, फूफा, कई बार पिता तक बच्चों के साथ बलात्कार करता है। हमारे स्कूल सुरक्षित नहीं है। स्कूल के कर्मचारी और शिक्षक बच्चों के साथ दुर्व्यापार करते हैं। ऐसी हालत में घर घर में पुलिस को नहीं बिठाया जा सकता। इसके लिए सामाजिक चेतना की ज़रूरत है, एक बहुत बड़े धर्म युद्ध की ज़रूरत है जो इस अनैतिकता की महामारी के खिलाफ लड़ना है। हम इस युद्ध को लड़ रहे हैं और हमें यकीन है कि समाज में चेतना जगेगी। संस्कार के नाम पर, कई बार मर्यादा के नाम पर लड़कियों से और लड़कों से कहा जाता है चुप्पी साध के रखो, नहीं तो घर बर्बाद हो जाएगा, इज्जत लुट जाएगी। इस झूठी मान मर्यादा और इज्जत को हम संस्कृति नहीं मानते। हमारी संस्कृति निडरता की संस्कृति है, ना कि दब्बू बना देने की संस्कृति। यौन शोषण के मामले में हमारे बच्चों को दब्बू बना दिया जाता है, बोलने नहीं दिया जाता। मेरे इस यात्रा के दौरान सैकड़ों ऐसे बच्चे मुझसे मिले जिन्होंने पहली बार अपनी जुबान खोली, आंसुओं से रोए और कहा कि हमें कह दिया गया कि घर टूट जाएगा अगर जुबान खोलोगे तो, क्योंकि घर के ही रिश्तेदारों ने ऐसा किया है। तो सब लोग संकल्प ले रहे हैं। हमारा मानना है कि एक करोड़ भारतीय इस बचपन को सुरक्षित बनाने के लिए और भारत को सुरक्षित बनाने के लिए आगे आएंगे और हम लोग निश्चित तौर पर भारत को सुरक्षित बनाएंगे।
सर, रेयान स्कूल का एक बड़ा मामला अभी
एक।
अभी तक चार साल का कार्यकाल।
एक चीज
मगर कुछ भी हो, शिक्षा को बढ़ावा देने वाली खट्टर सरकार के राज में आज यहां आयोजित इस कार्यक्रम से सरकारी स्कूलों के बच्चे नदारद रहे और निजी स्कूलों के बच्चों ने ही कार्यक्रम में भाग लिया।
रेवाड़ी आ रहे हैं, क्या कुछ कहेंगे?
ये बच्चों को मोटिवेशन के लिए, बच्चों को प्रेरित करने के लिए कि आपके क्या अधिकार हैं, किस तरह से जिन जिन बच्चों के लिए इन्होंने काम किया है उनके बारे में, और इनसे एक प्रेरणा मिलेगी, बच्चों में भी जिज्ञासा है इनको देखने के लिए मिलने।
आज जिस तरीके से जिला शिक्षा अधिकारी हैं आप, शिक्षा विभाग की जिम्मेदारी आपके कंधों पे, सरकारी स्कूल का कोई बच्चा दिखाई नहीं दिया, क्या बड़ी वजह रही है?
नहीं, ऐसा नहीं है कि कोई बच्चा नहीं, सरकारी स्कूल के भी है।
सभी प्राइवेट स्कूलों के दिखाई दे रहे हैं यहाँ।
नहीं, ऐसा नहीं है, बच्चे प्राइवेट के हों सरकारी के हों सभी एक होते हैं। इस इसमें हम
नहीं, सरकार सरकार जोर दे रही है शिक्षा पर और सरकारी स्कूल का कोई बच्चा इस कार्यक्रम में नजर नहीं आया अभी तक।
ऐसा नहीं है। सबसे पहले welcome हमारे सरकारी स्कूल के बच्चे कर रहे हैं, जो संस्कृति का उच्चारण होगा वो सरकारी स्कूल की लड़कियां हैं।
अधिकांश बहुतायत यहाँ देखी गई है, सारे प्राइवेट स्कूल्स बुलाए गए हैं, उन्हीं के बच्चे यहाँ दिखाई दे रहे हैं।
हाँ, चूँकि जो यहाँ नज़दीक थे और जिनके पास बसों की सुविधाएं थी उन्हीं को ही बुलाया है, ताकि बच्चों को आने जाने में असुविधा ना हो।
ना कह रहे भी।